Hello friends, welcome to Archana creation. देखिए, आज मैं एक ये आ, बेबी के लिए स्वेटर का पैटर्न लेके आई हूँ। ये फोर पीस का मेरा सेट है, जिसमें हाफ स्वेटर है, फुल स्वेटर है, बेबी के शूज़ हैं और ये कैप बनाई है। तो ये पूरा जो मेरा सेट है, ये मेरा जो तैयार हुआ है, मैंने बनाया है, ये डेढ़ से दो साल के बच्चे के लिए मैंने इसको बनाया है। तो इसमें मैंने हर एक चीज़ का अलग अलग वीडियो पोस्ट कर रखा है, कैप का, स्वेटर का, ये हाफ स्वेटर का और ये शूज़, जो शूज़ हैं इनका वीडियो अलग अलग पोस्ट कर रखा है, डिज़ाइन का वीडियो भी पोस्ट किया है और कलर का भी वीडियो भी पोस्ट कर रखा है। तो चलिए आज मैं पार्ट वाइज सारा आपको अलग अलग बनाना बताती हूँ।
देखिए आज का वीडियो आ, मेरा आ, जो है इसमें कैप को बनाने मैं बताऊंगी कि मैंने कैप कैसे बनाई है स्वेटर की। और बेसिकली ये फोर पीस का सेट है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया हुआ है। तो आज के इस फर्स्ट पार्ट में मैं इसका, इसके जो है कैप को बनाना बताऊंगी। तो चलिए कैप बनाना स्टार्ट करते हैं।
देखिए, इस कैप की स्टार्टिंग मैंने 82 फंदों से करी और इसमें आठ सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है, जिसमें हमारी चार सिलाइयाँ, चार मीन्स एक सिलाई को हम सीधा उल्टा बिनते हैं तो एक हमारी ऐसी उल्टी रो चौड़ी दिखती है। तो चार हमने इसमें नीचे वाइट से बनाई और चार इससे बनाई। टोटल उल्टी रो काउंट करें तो हमारा चार चार रो काउंट हो रही है, एक दो तीन और चार। तो ये आठ सिलाइयों का हमारा बॉर्डर हो गया। और इसको बनाते हुए इसमें फिर ये वाला पैटर्न डाला। इस पैटर्न का वीडियो ऑलरेडी मैं पोस्ट कर चुकी हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उससे देख के आप बना सकते हैं। चूँकि ये पूरा सेट है तो जैसे स्वेटर में डिज़ाइन है उसी तरीके से मैंने इसमें यहाँ पे आ, दो उल्टी रो धारियाँ डाली हैं, ऐसे चार सिलाइयाँ, एक सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी, फिर सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी, ऐसे दो चार सिलाई भी नहीं, एक सीधी एक उल्टी, एक सीधी एक उल्टी, तो दो रो हमारी ऐसे बन के तैयार हुई। उसके बाद मैंने ये प्लेन पोर्शन बिना। तो इसकी जो अब मैं अगर लंबाई की बात करूं तो टोटल इसकी जो लेंथ होती है, देखिए ऐसे सेवन इंचेस का यहाँ से यहाँ तक हो गया है। इतना होने के बाद अब इसमें देखिए हमें इतनी इसकी लंबाई इसकी ठीक है। अब इस यहाँ से हमको फंदों को इसमें कम करना है। तो अब देखिए इसमें एक फंदा हम एक फंदा बिना दो और ये एक तीन, तीन फंदे बिने। उसके बाद हमने इन दो फंदों का एक करना है, पीछे से दो फंदों का ऐसे एक करा ऐसे, तो हमारा एक फंदा यहाँ कम हो गया। फिर हम तीन बिनेंगे, एक दो और तीन, पीछे से तीन फंदों को तीन फंदे बिनने के बाद फिर दो फंदों का एक करेंगे। यानी कि इसी तरह हमको इसको बिनते जाना है कि हर तीन फंदे सीधे बिनेंगे, उसके बाद दो फंदों का एक कवर करेंगे। तीन सीधे बिनेंगे और दो फंदों का एक। तो इस तरीके से इसमें हमारे फंदे सीधी साइड पे कम हो जाएँगे। सीधी साइड की पूरी रो ऐसे ही हमको कंप्लीट करनी है और ये फंदे हमारे कम होने के बाद लास्ट रो पे आके फिर सारे फंदों को हमें एक साथ बंद करना है। तो ये पूरी रो पूरी ऐसे ही कंप्लीट करनी है, कोई इसमें चेंज नहीं करना है। बस थोड़े से फंदे कम हो जाएँगे, उसके बाद हमारा पूरा ये कैप का पैटर्न बनके तैयार होगा। तो बहुत ही इजी कैप है, बहुत ही आसानी से बनती है और इसमें इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है इसको। बस नॉर्मल आप डिज़ाइन के अकॉर्डिंग जैसी भी आप डिज़ाइन डालना चाहते हैं वैसे बनाइए। बस ऊपर बंद करने में ही मेन इसका वो है कि कैसे आपको इसमें लास्ट में फंदे बंद करने हैं, उसके बाद ये हमारी फाइनल हो जाएगी। तो ये पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करते हैं, तीन फंदे सीधे बिनते हैं। बिनाई के अकॉर्डिंग अगर आपकी कोई बिनाई डाल रहे हो तो भी तीन के बाद आप दो फंदों का एक करके भी इसको बना सकते हैं। तो ये पूरी रो हमारी एज it is ही बिनी जाएगी। ये हमारी सीधी रो पूरी कंप्लीट हो गई और उल्टी रो में कुछ नहीं करेंगे, उल्टी रो को हम नॉर्मल एक सिलाई उल्टा बिन देंगे। अगर आपके इसमें बड़े, आप बड़े साइज़ का बना रहे हैं और इसमें आपके फंदे ज़्यादा हैं, तब यही आपको दो बार बनाना है। जैसे एक बार उल्टी रो में हमने बनाया नॉर्मल बिना, और फिर जब सीधी सिलाई में आएँगे फिर इन्हीं फंदों को फिर तीन के बाद एक करते हुए इनको बंद कम कर देंगे। जब ये फंदे थोड़े से कम हो जाते हैं तो हम इनको, हमें इनको क्लोज करने में ऊपर आसानी रहती है। और ये चूँकि बच्चे का स्वेटर है, बेबी स्वेटर है, इसलिए इसमें ज़्यादा फंदे ऑलरेडी कम, ऑलरेडी पहले से ही कम पड़े हैं, तो इसमें हमको बार बार फंदों को ज़्यादा कम करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये उल्टी रो हमारी पूरी ऐसे ही नॉर्मल उल्टी रहेगी। ये देखिए उल्टी रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब सीधी सिलाई पे आने पे मैंने इसमें इस थोड़े से ऊन को लंबा सा काट लिया ऐसे, और फिर इसमें सुई में डाल दिया इसको, और सारे फंदों को बस इसी सुई में हमको ऐसे ले, उतार लेने हैं। सारे फंदों को सुई में लेने के बाद यहीं से इसको पूरा क्लोज कर देंगे, टाइट से इसको बंद कर देंगे। और ऊन थोड़ा सा लंबा इसलिए रखना है क्योंकि ऊपर इसको बंद करने के बाद इसी ऊन से इसकी साइड की हम सिलाई भी कर देंगे, जिससे ये थोड़ा सा मजबूत ज़्यादा हो जाएगा। तो पूरा ये ऐसे ही सिलाई इस, इसको देखिए ऐसे सुई पर हमको निकाल लेना है।
ये देखिए सारे जब हमारे इस फंदे सिलाई पे आ जाते हैं, वो सुई में आ जाते हैं तो ऐसे हो जाता है और हम इसको ऐसे, इसको टाइट से ऐसे टाइट कर लेंगे यहाँ से। इस राउंड को जो है हमारा है इसको टाइट कर लेंगे और फिर इसको अच्छे से टाइट करना है जिससे खूब ये अच्छे से टाइट हो जाए। इसीलिए फंदे यहाँ पे एक राउंड में कम कर दिए एक सिलाई पे, जिससे कम हो जाए तो टाइट से आराम से बंधेगा। फिर इसको मजबूती के लिए एक बार फिर इसमें ही ऐसे ही टाइट से ऐसे डालते हुए सारे फंदों में निकालेंगे और यहाँ से इसको फिर से बंद करेंगे। ये देखिए पूरा इसको यहाँ से टाइट से बंद करने के बाद ये मैंने पूरी ऐसे यहाँ साइड से इसमें सिलाई लगा दी और ये इसी के साथ हमारी ये कैप का कैप बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगी। यहाँ से ऊन को कट करेंगे। अब इसमें डिज़ाइनिंग के लिए और ब्यूटी इसकी और बनाने के लिए आप इसमें कुछ भी कर सकते हैं। जैसे मैं भी इसमें पोम पोम लगा के यहाँ पे बो लगाऊंगी। ये देखिए ये ऊपर से ऐसे इसका शेप आ गया। ये हमारी कैप ऐसे बन के आई। ये देखिए मैंने इसमें एक बो बना रखी है और इस पे ऐसे वाइट बटन लगाया हुआ है। तो इस बो को यहाँ पे ऐसे ऐसे इसमें लगा देंगे। आप इसको ऐसे सीधा भी लगा सकते हैं, टेढ़ा लगा दीजिए तो आपकी मर्जी पे जैसा आपको सही लगे। तो मैं इसको ऐसे लगा रही हूँ, हल्का सा टेढ़ा करके लगा रही हूँ, जिससे ये मेरे को लगता है कि ऐसे ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये बो ऑलरेडी मैं पहले भी बता चुकी हूँ, अगर आ, लगता है किसी को अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट्स करिए, जिससे मैं इसका बो भी बनाना आपको बता दूँगी। बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है। अब देखिए इस बो को यहाँ पे मैंने ऐसे सुई की सहायता से लगा दिया। ये देखिए ये ऐसे लग गई। और इसी तरह इसमें पोम पोम है तो इसको मैं ऊपर अटैच कर देती हूँ पोम पोम को भी यहाँ पे। ये देखिए इसमें पोम पोम भी अटैच हो गया, बो अटैच कर दी और ये इसका फाइनल लुक बनके ऐसे आता है। इसको आप थोड़ा सामने ये जो लगेगा तो बैक साइड जैसे हमारी यहाँ पे सिल के आई तो इसको मैंने ऐसे फ्रंट पे लगाया है तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जिससे हमारा सामने पूरा ऐसे बन के आएगा। तो फ्रेंड्स ये आज का वीडियो कैसा लगा मुझे उम्मीद है कि पसंद आया होगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.